Hello friends, welcome to my channel, myself Raj kamal. Friends, आज हम बात करेंगे एक lakh को एक करोड़ बनाने वाला सस्ता स्टॉक। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको एक चालीस रुपये का सस्ता स्टॉक बताने जा रहा हूँ, जो कि आने वाले पंद्रह से बीस साल में आपके एक lakh को एक करोड़ बनाने का दमखम रखता है। फ्रेंड्स, एक lakh रुपए अगर आप इन्वेस्ट करते हैं इस कंपनी की शेयर में, जो कि चालीस इकतालीस रुपए का है, तो आने वाले टाइम में जो फिफ्टीन टू ट्वेंटी ईयर्स का हम टारगेट रख रहे हैं, इसमें ये कंपनी आपको डिविडेंड भी देगी और बोनस शेयर भी इशू कर सकती है। तो उन शेयर्स को वैल्यूएशन जब हम करेंगे after some specific period of time, तो हो सकता है कि आपका भी पैसा lakh से करोड़ में कन्वर्ट हो जाए। फ्रेंड्स, आपने सुना ही होगा कि विप्रो जैसे शेयर में जिन लोगों ने उन्नीस सौ अस्सी या उन्नीस सौ नब्बे में इन्वेस्टमेंट किया होगा, तो कंपनी ने इतने बोनस शेयर उनको इशू कर दिए और कंपनी ने अपने शेयर को स्प्लिट भी किया और डिविडेंड भी दिया। तो वो सब कुल मिलाकर के आज जितने भी शेयर उन उन investors के पास होंगे तो उनका वैल्यूएशन करोड़ों में होगा। तो इसी तरह से इस कंपनी में भी एक lakh रुपए इन्वेस्टमेंट करने के बाद जो शेयर्स हम रिसीव्ड करेंगे, तो आने वाले टाइम में हमें भी उसी तरह से बोनस शेयर मिलेंगे, डिविडेंड मिलेगा और कंपनी अपने शेयर को और स्प्लिट करेगी और कंपनी के शेयर का वैल्यूएशन डे बाय डे बढ़ता जाएगा वर्किंग लेवल फंडामेंटल और प्रॉफिट्स होने के कारण, और हमारा भी पैसा हो सकता है एक lakh एक करोड़ या इससे भी ज़्यादा में कन्वर्ट हो जाए। तो फ्रेंड्स, जो शेयर में जिसका नाम बताने जा रहा हूँ, हम उसके वर्किंग लेवल फंडामेंटल्स भी जानेंगे ताकि हमें एनालाइज हो सके कि इसका किस तरह का काम है और ऐसा क्यों हो सकता है कि चालीस रुपये का स्टॉक भी हमें एक lakh रुपए इन्वेस्टमेंट करने के बाद में एक करोड़ से भी ज़्यादा बना करके दे सकता है। फ्रेंड्स, ये सब एक अजम्पशन है, हकीकत क्या है वो तो पंद्रह से बीस साल बाद ही पता लगेगी, लेकिन इन्वेस्टमेंट हमें पहले ही करना पड़ता है और पता हमें कुछ सालों बाद चलता है, और ये हर चीज़ में होता है। तो फ्रेंड्स, जानते हैं उस स्टॉक का नाम आयरकॉन इंटरनेशनल। ये शेयर इस वक्त चालीस इकतालीस रुपये का है और इस शेयर का जो वर्किंग लेवल है और फंडामेंटल है मैं आपको बताता हूँ, उसके बाद में आपको रियलाइज़ होगा कि शायद मैं जो कह रहा हूँ वो सही है। ये स्टॉक सस्ता भी है, महंगे स्टॉक्स भी मैं आपको बता सकता था, लेकिन मैं तो हमेशा इन्वेस्टर पॉइंट ऑफ व्यू की बात करता हूँ कि उनको सस्ता स्टॉक बताया जाए ताकि वो इन्वेस्टमेंट कर सके, या इन्वेस्टमेंट एक lakh भी नहीं तो कम से कम कम कर सके या थोड़ा बहुत ही कर सके, तो आने वाले टाइम में थोड़ा बहुत इन्वेस्टमेंट करके करोड़ों नहीं तो लाखों रुपए कमा ले, हज़ार रुपये कमा ले, ताकि उनको भी कुछ बेनिफिट हो सके। छोटे investors भी इस बात को बेनिफिट हो ये सुन करके इन्वेस्टमेंट कर सके। तो friends, IRCON was registered as the Indian Railway Construction International Limited, a wholly owned entity of the Indian Railways. Its primary charter was construction of railway projects in India and abroad. IRCON has since diversified into the other transport and infrastructure segment and with its expanded scope of operation around the world, not only in India but around the world. The name was changed to Indian Railway International Limited in October 1995. इसका नाम चेंज हुआ in 1995 में। Now important and most important point. The IRCON is well known for undertaking challenges infrastructure projects, especially in difficult terrains, T R R A I N S, terrains in India and abroad. Completed over 1650 major infrastructure projects in India and over 900 major projects across the globe in more than 31 countries. तो फ्रेंड्स, इस कंपनी ने जो प्रोजेक्ट्स कंप्लीट करे वो इंडिया में ही नहीं, more than other 31 countries में भी किया है। सोलह सौ प्रोजेक्ट, सोलह सौ पचास प्रोजेक्ट इंडिया में और नौ सौ ज़्यादा product projects out of India में। तो फ्रेंड्स, इसका एक बेहतर स्कोप है आने वाले टाइम में। मे बी ये शेयर किसी भी लेवल तक पहुंच सकता है अपने वर्किंग लेवल फंडामेंटल के दम पे। तो फ्रेंड्स, बने रहिए आप मेरे साथ मेरे चैनल पे कुछ इसी तरह की बेटर इन्फॉर्मेशन की बातें जानने के लिए और ऐसे शेयर से अपग्रेड होने के लिए जो कि आपको शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म ड्यूरेशन में दोनों हिसाब से एक बेटर रिटर्न दे सकता है। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को और लाइक they दीजिए अगर आपको मेरी बात सही लग रही हो। मोटिवेट कीजिए मुझे सब्सक्राइब करके, मेरे सब्सक्राइबर की फैमिली बढ़ा करके, ताकि मैं इस तरह के वीडियोस बना करके आपको डे बाय डे देता चला जाऊँ। Thanks for watching, have a nice time.